छत्तीसगढ़ में चुनावी सरगर्मी दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। राष्ट्रीय नेताओं के प्रदेश में दौरे अब तेज होने लगे हैं। भाजपा के नेता लगातार प्रदेश में पहुंच रहे हैं, लेकिन congress के सबसे बड़े चेहरे rahul gandhi की छत्तीसगढ़ से दूरी बनी हुई है, जिसे लेकर भाजपा नेता congress की खिंचाई भी कर रहे हैं। इन सब पर देखिए ये खास रिपोर्ट।
छत्तीसगढ़ में भाजपा के राष्ट्रीय नेता लगातार पहुंच रहे हैं। गृह मंत्री अमित शाह दुर्ग से भाजपा के चुनावी अभियान का शंखनाद कर चुके हैं। अगले कुछ दिनों में भाजपा अध्यक्ष jpnadda और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी प्रदेश के दौरे पर होंगे। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह से लेकर फग्गन सिंह कुलस्ते तक यहां पहुंच चुके हैं। बस्तर से लेकर मैदानी क्षेत्रों तक भाजपा के नेता पहुंच चुके हैं, जबकि कांग्रेसी नेता rahul gandhi इसी साल फरवरी में congress के 3 दिनों के अधिवेशन में आए थे। रायपुर के साथ ही सिरपुर का दौरा भी किया, लेकिन इसके बाद से अब तक उनका कार्यक्रम तय नहीं हो सका है। इससे पहले rahul gandhi 3 फरवरी 2022 को राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर कृषक न्याय योजना का शुभारंभ करने आए थे। भाजपा rahul gandhi के न आने को लेकर तंज कस रही है, जबकि congress जल्द ही rahul gandhi समेत अन्य राष्ट्रीय नेताओं का कार्यक्रम तय होने की बात कह रही है।
छत्तीसगढ़ की जनता इस बात का इंतजार करती रही है कि कब उनसे झूठे वादे करने वाले माननीय rahul gandhi जी का आगमन छत्तीसगढ़ में हो और उनसे जवाब लिया जा सके। विधानसभा चुनाव के पहले rahul gandhi जी ने congress का घोषणा पत्र जारी करते हुए भी प्रदेश की जनता को ये विश्वास दिलाया था कि ये वादे पूरे होंगे। किसी को कुछ नहीं मिला और अब इसका जवाब न देना पड़े।
देखिए, हमारी प्रभारी आ रही हैं, हमारे यहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री जी का राष्ट्रीय स्तर का कद है, हमारे अध्यक्ष जी दौरा कर रहे हैं। निश्चित तौर पर जब कार्यक्रम बनेगा चुनाव अभियान में राहुल जी भी आएंगे, प्रियंका जी भी आएंगे, आदरणीय खड़गे जी भी आएंगे, तमाम वरिष्ठ नेतागण आएंगे।
congress की ओर से अब तक प्रियंका गांधी ही छत्तीसगढ़ में सभाओं को संबोधित करने पहुंची हैं। उन्होंने बस्तर में भरोसे का सम्मेलन को संबोधित किया था। उसके पहले उनकी मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ रायपुर में भी सभा हुई थी, लेकिन rahul gandhi की प्रदेश से दूरी बनी हुई है। कांग्रेसी भी चुनावी माहौल में सरगर्मी लाने rahul gandhi का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। रायपुर से INH 24x7 के लिए गौरव।